आश अगर तां कि अधर को आपको विकशने बड़ाटा वड़ा की रेस्पि बता रहे हूं इसके लिए मैंने चार आलू है जिने मैंने बॉयल करके मैश प्रिखांग दिशन बाचवांग गार नारीच करना अचाओ बाच लीए. है और थोड़ा कड़ी पता लिया है मैंने कड़ाई में एक बड़ा चमच तेल डाला है तेल हमारा गरम हो गया है अब इसमें मैं एक चमच राई डाल रही हूँ अब इसके अंदर मैं अध्रक लसुन की पेश डाल रही हूँ अध्रक लसुन हमारा भून चुका है अब मैं इसमें हरी मिर्स डाल रही हूँ अब मैं इसमें पहले गाजर डालोंगी आप रैंस्पीन डालोंगी और इसे थोड़ा सा मैं एक दो मिनिट भूल लोंगी इसके साथ ही मैं फोड़ा सा कड़ी पता डाल दूंगी और उसे भी भून लोंगी एक दो मिनिट भूलने के बाद अब मैं इसमें हरे मटर डाल रही हूँ शीमना मिर्ची डाल रही हूँ अब मैं इसमें आदा चमच हल्दी डाल रही हूँ और इसमें अच्छी तरह मिक्स कर रही हूँ अब मैं इसमें बॉल पटेटो डाल रही हूँ और अब इसके अंदर स्वादा नुसार में नमक डाल रही हूँ और इसमें अच्छी तरह मिक्स कर रही हूँ अब मैं इसमें हरा धन्य डालूँगे और उसमें अच्छी से मिक्स कर दोंगे हमारा वड़े का मिक्चर रही हो गया है अब मैं गयास बंद कर रही हूँ अब हम बेशन को घुलेंगे बेशन में थोड़ी सी हदी डालूँगी और स्वाजा अनुसार नमक डालूंगी और इससे थोड़ा थोड़ा पाई डालकर इसका गाड़ा गोल बनाऊंगी गड़े के मिक्शर को मैंने एक बाउल में खाली कर लिया है और बेशन का भी मैंने गाड़ा गोल बना लिया है यह देखिए इसकी कंसिस्टेंसी अब मैं इसके बाउल बनाऊंगी और इसके गोले बनाके इसको मैं थोड़ा सा प्रेस करूंगी इस तरह मैं सब बॉल बना लूँगे मैंने थोड़े बॉल रेडी कर लिये हैं और तेल भी हमारा गरम हो चुका है अब हम इसे फ्राइ करेंगे प्राई हो चुके है अब मैं इसे पलट रही हूँ वड़े हमारे दोनों तरफ से फ्राई हो चुके है अब मैं इसे भार निकाल रही हूँ इस तरह मैं अपने दुसरे वड़े भी प्राई कर लूँगी हमारा मिक्स वेजटेबल बटटा वड़ा काने के लिए रेडी है इसे मैंने धन्य पुदिरे की चटनी के साथ सर्व किया है आप मेले इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेले चैनल को सस्क्राइब कीजिए थैंक यू